Hello Dosto, मैं राहुल और मेरे पास है Realme 8s 5G और आज के शुरू में जो है इसके फीचर्स के में बात करेंगे। इस फोन में जहां हमें out of the box Android 11 देखने को मिल जाता है, साथ साथ Realme का खुद का कस्टम स्किन दिया गया है realme UI version 2.0। तो इस फोन में जो है काफ़ी सारे फीचर दिए गए हैं, तो ये वीडियो जो आप स्टिल एंड तक देख लीजिए जिससे आपको पता जाएगा इस फोन में क्या क्या फीचर दिया गया है। तो फटाफट से इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दूं, चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिया, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दिया, जिससे जब भी मैं कोई नया वीडियो का आपको नोटिफिकेशन पहुंच जाए, क्योंकि मैं इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस लाने की कोशिश करता रहता हूं। और अगर वीडियो पसंद आता है तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर दिएगा, नहीं पसंद आता है तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। तो फटाफट से इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं without wasting time. So let's go.
So guys, बात करते हैं सबसे पहले फीचर की। तो इस फोन में जो आपको काफ़ी सारे फीचर देखने को मिल जाते हैं, इसके लिए आपको आना पड़ेगा इसके सेटिंग्स ऑप्शन में। सेटिंग्स ऑप्शन में आने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आपको जो है कन्वीनियंस टूल के ऑप्शन में आ जाना है। यहाँ पर आएगा तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे फीचर देखने को मिल जाता है। सबसे पहले जो है नेविगेशन का है, अगर आप नेविगेशन बार को अपने हिसाब से कस्टमाइज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। यहाँ पर लेफ्ट राइट आप कर सकते हैं। यहाँ पर जो है पुल डाउन हैंड मोड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, वन हैंड मोड बेसिकली जो है यहाँ पर कर पाएगा। उसके बाद यहाँ पर जो है आपको जेसस वगैरह का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। आप इसको एनेबल कीजिएगा तो आप जेसस के रूप में जो है इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो है नेविगेशन की को आप अपने हिसाब से कस्टमाइज कर पाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर जेसस एंड मोशन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आएगा तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे जेसस एंड मोशन देखने को मिलते हैं। सबसे पहले स्क्रीन ऑफ जेसस का ऑप्शन देखने को मिलता है, इसको एनेबल कीजिएगा तो यहाँ पर जो है आपका स्क्रीन ऑफ रहेगा। आप ऑफ स्क्रीन में जो जेसस कर पाएगा वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। जैसे कि यहाँ पर डबल टैप करते ही जो है स्क्रीन टर्न ऑन हो जाएगा, या फिर ओ कीजिएगा तो यहाँ पर कैमरा हो जाएगा। तो मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर जो है लॉक है, डबल टैप करते हैं यहाँ पर स्क्रीन ऑन हो जा रहा है, और लॉक है अगर मैं यहाँ पर जो है ओ ड्रॉ करता हूँ तो यहाँ पर जो है मेरा कैमरा डायरेक्टली ओपन हो जा रहा है। तो बेसिकली ये जो है काफ़ी बढ़िया यहाँ पर जो है फीचर दिया गया है। आप चाहे तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं म्यूजिक कंट्रोल, और आपको यहाँ पर जेसस वगैरह ऐड करना है तो यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन भी देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर जो है थ्री फिंगर डाउन स्क्रीनशॉट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। आप जो थ्री फिंगर से कुछ इस तरीके से डाउन कीजिएगा तो स्क्रीनशॉट हो जाएगा। और यहाँ पर जो है आपको स्क्रॉल देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर जो आप स्क्रॉल स्क्रीनशॉट वगैरह भी ले पाइएगा। और यही नहीं, अगर आप यहाँ पर जो है टच एंड होल्ड करके रखते हैं तो यहाँ पर देखिए आप जो इसको कट कर सकते हैं। कट करने के बाद यहाँ पर आपको और भी बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख पाएंगे आप जो है कुछ राइट कर सकते हैं अपने हिसाब से। यहाँ पर जो है कटिंग कैसा करना है वो कर सकते हैं, स्क्रॉल यहाँ पर जो है, बाकी जो है ये सारे फीचर आपको जो है स्क्रीनशॉट के देखने को मिल जाते हैं। तो बेसिकली आप जो है स्क्रीनशॉट में इतने सारे फीचर का जो है मज़ा उठा पाइएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर जो है राइज टू वेकअप का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। बेसिकली आप जो है इसको उठाइएगा तो यहाँ पर जो है फ़ोन अपने आप जो है वेकअप हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल लॉक है यहाँ पर रखा हुआ है और आप फ़ोन को जो है कुछ इस तरीके से उठा रहे हैं तो देखिए यहाँ पर ऑटोमेटिकली वेकअप हो जा रहा है। अब यहाँ पर मैं फेस अनलॉक दूँ या फिर फिंगरप्रिंट दूँ, ऑटोमेटिकली ये ओपन हो जाता है। बट इससे जो है बैटरी ड्रेन होता है, तो आप चाहे इसको डिसेबल करके रख सकते हैं, एनेबल करके रख सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पर ऑटो ईयर पिकअप कॉल का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इससे एनेबल कीजिएगा तो सिंपली कॉल वगैरह आता है, आप अपने कानों के सामने फ़ोन को ले जाइएगा तो ये ऑटोमेटिकली जो है पिकअप कर लेगा कॉल को।
और यहाँ पर जो ऑटो स्विच ईयर रिसीवर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। बेसिकली इसको एनेबल कीजिएगा तो अगर कानों से आप जो है फ़ोन को हटाते हैं तो यहाँ पर स्पीकर हो जाएगा, कानों में लेते ही यहाँ पर जो है स्पीकर यहाँ पर नॉर्मल हो जाएगा। तो ये ऑप्शन आपको देखने को मिलता है। फ्लिप टू म्यूट कॉल का ऑप्शन देखने को मिलता है, इसको एनेबल कीजिएगा, कॉल वगैरह आएगा, आप सिंपली जो है फ़ोन को कुछ इस तरीके से फ्लिप कर दीजिएगा और यहाँ पर जो है आपका म्यूट हो जाएगा। तो ये फीचर आपको यहाँ पर जो है देखने को मिल जाता है फ्लिप टू म्यूट का। उसके बाद आपको यहाँ पर स्क्रीनशॉट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि मैंने आपको वहीं पर ही दिखा दिया था। तो यहाँ पर जो है स्क्रीनशॉट से आप जो है छेड़खानी कर सकते हैं, बदल वगैरह सकते हैं। स्क्रीन रिकॉर्डिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जहाँ पर आप स्क्रीन रिकॉर्ड करना चाहते हैं, यहाँ पर माइक्रोफोन का साउंड देना चाहते हैं, ये भी आप कर सकते हैं। रेजोल्यूशन यहाँ पर जो है हाई रखना है, मीडियम रखना है, लो रखना है, कस्टम रखना है, अपने हिसाब से कर सकते हैं। फ्रेम रेट को यहाँ पर चेंज वगैरह कर सकते हैं। ये सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। फ्रंट कैमरा एनेबल रखना चाहते हैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग के टाइम, तो ये भी आप कर पाइएगा। तो काफ़ी बढ़िया यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग देखने को मिल जाता है। असिस्टिव बॉल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि कुछ इस तरीके से आपको जो है साइड में बॉल देखने को मिल जाता है, जैसे कि आप यहाँ पर देख पाएंगे। और इससे आप जो है यहाँ पर जेसेस वगैरह का इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर टैप टू मेन्यू का ऑप्शन दिया गया है, टैप कीजिएगा तो यहाँ पर मेन्यू आ जाएगा। तो आपको यहाँ पर जेसेस रखना है या फिर टैप टू मेन्यू रखना है, वो आप डिसाइड कर सकते हैं। और जेसेस रखते हैं तो यहाँ पर जेसेस के जो है टैप को आप चेंज कर सकते हैं, जैसे कि नोटिफिकेशन सेंटर चाहिए, लॉक का चाहिए, ये सब जो है आप अपने हिसाब से डिसाइड करके जो है लगा पाइएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है क्विक रिटर्न बबल का। बेसिकली यहाँ पर क्या होता है ना, मान लीजिए आप यहाँ पर जो है कोई गेम वगैरह खेल रहे हैं, गेम खेलते वक्त आप यहाँ पर जो है गेम में टाइमर चल रहा है तो यहाँ पर शो करवा रहा है, देखिए ट्यूटोरियल। आप सिंपली जो है गेम में जो है बैक हो जाइएगा और यहाँ पर जो है आपको बबल के रूप में टाइमर दिखाता रहेगा। और बेसिकली आपका जब टाइमर खत्म होने रहेगा तब आप जो है गेम में एंटर हो पाइएगा। तो ये काफ़ी बढ़िया ऑप्शन दिया गया है, जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा। आप चाहे तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, बाय डिफॉल्ट ये एनेबल रहता है। स्मार्ट स्लाइड बार का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। बेसिकली यहाँ पर आप देख पाएंगे एक जो है स्लाइड बार दिया गया है, ये देखिए यहाँ पर जो है कैमरा, स्क्रीनशॉट ये सब देखने को मिल जाता है। तो आप यहाँ पर जो है इसका इस्तेमाल कर पाइएगा। यहाँ पर जो है स्मार्ट स्लाइड बार दिया गया और यहाँ पर क्या क्या रखना है आप अपने हिसाब से जो है डिसाइड कर पाइएगा। उसके बाद आप यहाँ पर जो है स्प्लिट स्क्रीन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। थ्री फिंगर अप करते हैं यहाँ पर जो है स्प्लिट स्क्रीन हो जाएगा, जो ऐप आपका वर्क करेगा और यहाँ पर दूसरे ऐप को आप जो ले पाइएगा। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पर ले लेता हूँ प्ले स्टोर को। प्ले स्टोर किधर गया भाई, तो यहाँ पर यूट्यूब को ही ले लेते हैं। चलो तो देखिए यहाँ पर जो है यूट्यूब आ गया स्प्लिट स्क्रीन में। और अगर मैं टैप करता हूँ बीच में तो यहाँ पर देखिए स्वाइप अप और स्वाइप डाउन का ऑप्शन देखने को मिलता है। इसको स्वाइप डाउन करना है तो आप यहाँ पर इसको स्वाइप डाउन कर सकते हैं, यूट्यूब का अप रख सकते हैं। तो उसके बाद ऊपर की तरफ कीजिए तो यहाँ पर एग्जिट हो जाएगा।
नेक्स्ट चीज बात करें इस फोन में जो आपका ऐप लॉक, प्राइवेट सेव, साथ साथ यहाँ पर जो है ऐप हाइड का फीचर देखने को मिल जाता है। इसके लिए आपको आना पड़ेगा इसके सेटिंग्स ऑप्शन में, स्क्रॉल डाउन करके यहाँ पर आपको प्राइवेसी के ऑप्शन पे आ जाना है। प्राइवेसी का ऑप्शन पे आएगा तो यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है ऐप लॉक, ऐप हाइड का और साथ साथ प्राइवेट सेव और किड स्पेस का जो है फीचर देखने को मिलता है। सबसे पहले ऐप लॉक पे आते हैं। ऐप लॉक में आने के बाद यहाँ पर जो है सबसे पहले पासवर्ड सेट करने को बोलेगा। अगर आप यहाँ पर पैटर्न देना चाहते हैं तो आप यहाँ पर यूज़ डिफॉल्ट को सिलेक्ट करके पैटर्न दे सकते हैं। मैंने पैटर्न दे दिया, यहाँ पर जो है कुछ रीड राइट करने को बोल रहा है तो कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पर जो है ये ऐप लॉक पे आ चुका है। अब यहाँ पर कोई भी एप्लीकेशन को अगर लॉक करना है जस्ट उसको सिलेक्ट करना है और यूज़ पे क्लिक करना है, यहाँ पर ऐप लॉक हो जाएगा।
मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर मैंने अमेज़न को लॉक किया और अमेज़न को मैं अगर ओपन करने की कोशिश करता हूँ तो यहाँ पर देखिए जो है पासवर्ड मांग रहा है, फिंगरप्रिंट या फिर यहाँ पर फेस अनलॉक, उसके बाद यहाँ पर अनलॉक हो रहा है। बट अगर मैं मिनिमाइज कर देता हूँ तो ये देखिए यहाँ पर जो ये ओपन रहता है मिनिमाइज करने के बाद भी। तो यहाँ पर आप चाहें तो मिनिमाइज करने के बाद इसे लॉक कर सकते हैं। आपको फिर से ऐप लॉक पे आना है, यहाँ पर अपना पासवर्ड वगैरह दे देना। उसके बाद यहाँ पर जो है दो डॉट पे क्लिक करके सेटिंग्स पे आ जाना है। सेटिंग्स पे आने के बाद यहाँ पर देखिए आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है लीव ऐप अनलॉक का, तो आप इसको जो है डिसेबल कर दीजिए। जैसे आप इसे डिसेबल कीजिएगा, अब आप यहाँ पर आइए और यहाँ पर जो है अमेज़न को जब भी मैं ओपन करने की कोशिश करूँगा, मिनिमाइज करूंगा, हर बार ये जो है पासवर्ड मांगेगा। तो बेसिकली ये काफ़ी सेफ रहता है। आप जो है मिनिमाइज कर दिए, कोई आपका फ़ोन ले लिया और यहाँ पर अनलॉक करके वो यूज़ करने लगा, तो ये थोड़ा सा खतरनाक हो सकता है। तो और यहाँ पर जो है अगर आप जो है पासवर्ड वगैरह चेंज करना चाहते हैं तो अगर आप पासवर्ड वगैरह चेंज कर सकते हैं, टर्न ऑफ भी कर सकते हैं। हाइड ऐप का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, यहाँ पर आएगा। यहाँ पर आने के बाद आपको सिंपली जो भी एप्लीकेशन को हाइड करना है आप उसको सिलेक्ट कीजिए। फॉर एग्जांपल अमेजोन को ही मैं सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पर जो है कोड आपको देने को बोलेगा। यहाँ पर देखिए हैश चार जो है डिजिट और हैश, तो यहाँ पर मैं फटाफट से कोड दे देता हूँ hash one two three four hash और यहाँ पर जो है टिक कर देते हैं। और यहाँ पर बोलेगा आपको इससे जो है याद रखने के लिए, अगर आप भूल जाते हैं तो गड़बड़ हो सकता है। यहाँ पर जो है मेरा एप्लीकेशन हाइड हो गया, देखिए अमेज़न यहाँ से गायब हो गया। डायलर पे आते हैं, डायलर पे आने के बाद यहाँ पर सिंपली जो है hash one two three four hash dial करते हैं और ये देखिए हाइड ऐप ओपन हो जाता है। और हाइड ऐप में ही आपको प्राइवेट सेव का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि वहाँ पर भी ऑप्शन देखने को मिलता है। यहाँ पर रहेगा, यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर जो है पासवर्ड वगैरह फेस फिंगरप्रिंट देना है कि नहीं, ये सब जो है मांगेगा। उसके बाद यहाँ पर जो आप image, video, audio, document, other file जो है सेव करके रख सकते हैं और ये कोई भी नहीं देख पाएगा आपके अलावा। तो प्राइवेट सेव आप यहाँ से भी कर सकते हैं या फिर आप यहाँ पर जो है सेटिंग्स पे आकर यहाँ पर भी प्राइवेट सेव दिया गया है, हाइड ऐप में भी दिया गया है, यहाँ पर भी दिया गया है। किड स्पेस का ऑप्शन दिया गया है जो कि मेरा फेवरेट ऑप्शन है। मेरे घर पे ज़्यादातर बच्चे उच्चे आते हैं ना, तो उनको मैं किड स्पेस करके दे देता हूँ। यहाँ पर जो है अगर आपके घर में बच्चे हैं तो आप यहाँ पर इसको ज़रूर से अलाउ करके रखिएगा। यहाँ पर जो आप टाइमर लगा सकते हैं, आप बच्चों को कितना देर तक जो है फ़ोन घाटने देना चाहते हैं, दो घंटा तीन घंटा। उसके बाद यहाँ पर अलाउ कर दीजिए जो जो ऐप आप देना चाहते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पर पबजी सिंगल दो ऐप ले लेता हूँ, कॉल ऑफ ड्यूटी। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर जो है एंटर किड स्पेस हो जाना है। यहाँ पर जैसे ही आप एंटर होइएगा तो देखिए किड स्पेस पे एंटर हो गया और यहाँ पर सिर्फ दो ही ऐप है। और नोटिफिकेशन पैनल अगर नीचे करना चाहेंगे आपके बच्चे तो नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर एग्जिट होगा। एग्जिट भी आपका जो है फिंगरप्रिंट या फिर फेस अनलॉक देकर ही यहाँ पर एग्जिट होगा।
नेक्स्ट स्विच बात करें, अगर आप यहाँ पर आइकॉन के शेप को चेंज करना चाहते हैं, थीम को चेंज करना चाहते हैं या फिर नोटिफिकेशन पैनल के कलर को चेंज करना चाहते हैं तो ये सभी आप कर पाएंगे। आपको इसके लिए आना पड़ेगा सेटिंग्स पे, उसके बाद स्क्रॉल डाउन करके आपको यहाँ पर पर्सनलाइजेशन में आ जाना है और यहाँ पर देखिए आपको जो है थीम वॉलपेपर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। थीम में आइएगा तो यहाँ पर ये जो है थीम वगैरह जो भी आपके फ़ोन में होंगे आप यहाँ से डायरेक्टली अप्लाई कर पाएगा या फिर आप यहाँ पर जो ओपन थीम स्टोर कर सकते हैं। बेसिकली ये रिडायरेक्ट कर देता है आपको जो है थीम स्टोर में। उसके बाद आप यहाँ पर जो है थीम स्टोर में आने के बाद जो है जो भी थीम वगैरह डाउनलोड करना चाहते हैं यहाँ से डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पर आप आइएगा तो आपको यहाँ पर फ्री थीम वगैरह देखने को मिल जाता है। फ्रंट के स्टाइल को आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं, काफ़ी सारे फ्रंट स्टाइल दिए गए हैं और यहाँ पर आप जो है फ्री फ्रंट स्टाइल चार्ज कर सकते हैं। कुछ यहाँ पर फ्री दिए गए हैं जिनको आप जो है अलाउ अप्लाई कर सकते हैं। वॉलपेपर वगैरह दिया गया है आपको जो है इसके लिए कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं, मी पाएगा तो जो भी डाउनलोड वगैरह आपने किया होगा वो सारे के सारे यहाँ पर जो है शो हो जाएगा। तो ये जो है काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है, आप डेफिनेटली चाहे तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। वॉलपेपर जो कि मैंने बता ही दिया, वॉलपेपर में जाने के बाद भी सेम आपको देखने को मिलेगा। आइकॉन स्टाइल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, यहाँ पर जो है आइकॉन स्टाइल वगैरह चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर जो है आप आर्ट वगैरह कर सकते हैं, आर्ट को एनेबल कीजिएगा तो यहाँ पर जो है आप आर्ट खुद से जो है आर्ट वगैरह कर पाएंगे। यहाँ पर देखिए कितना आपको कम करना है, ज़्यादा का नहीं। ये देखिए कुछ इस तरीके का आपका आर्ट हो जाता है। और यहाँ पर जो है फिर नेम वगैरह आप जो है मीडियम लार्ज, मतलब यहाँ पर जो नाम लिखा हुआ है वो सब आप जो है अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर पाएगा। ऐप लेआउट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जहाँ पर बेसिकली आप यहाँ पर जो है रो को कितना रखना चाहते हैं, यहाँ पर फोर रखना है या फिर सिक्स रखना है। देखिए यहाँ पर कुछ इस तरीके से जो है फाइव है, यहाँ पर फाइव है कॉलम और रो इस तरीके से कुछ सिक्स है, तो यहाँ पर आप कम ज़्यादा जो है रो को कर पाइएगा। उसके बाद आप यहाँ पर कलर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। बेसिकली आप यहाँ पर जो नोटिफिकेशन पैनल के कलर को अगर यहाँ पर चेंज करना चाहते हैं, ये देखिए यहाँ पर जो है, अब मैं आपको दिखाऊँ तो ये देखिए येलो हो जाएगा। और अगर मैं यहाँ पर जो है कूल कलर रखता हूँ या फिर यहाँ पर जो है डिफरेंट कलर रखता हूँ तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर जो है कुछ डिफरेंट ब्लू टाइप का हो गया। और यहाँ पर जो है इस तरीके का मतलब आप यहाँ पर जो है कलर वगैरह को चेंज कर पाएगा। उसका फ्रंट स्टाइल जो कि मैंने आपको बता दिया था, और यहाँ पर जो है आप फ्रंट स्टाइल वगैरह और डिस्प्ले साइज़ वगैरह ये सब जो है चेंज कर पाएगा। और नोटिफिकेशन ड्रॉयर वगैरह यहाँ पर जो है आप शेप वगैरह इसको चेंज कर पाएगा। नोटिफिकेशन ड्रॉयर के आपको स्क्वायर रखना है, यहाँ पर गोल रखना है, मतलब अपने हिसाब से जो है कस्टमाइज कर पाइएगा। नेक्स्ट भी जो बात करें, अगर आप यहाँ पर जो है रैम मैनेजमेंट को एनेबल करना चाहते हैं तो ये भी आप कर सकते हैं। साथ साथ यहाँ पर ऑटोमेटिकली स्विच ऑन ऑफ भी आप यहाँ पर लगा सकते हैं। इसके लिए आपको आना पड़ेगा सिंपली इसके सेटिंग्स ऑप्शन में। उसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करके यहाँ पर जो है आ जाना है एडिशनल सेटिंग्स का ऑप्शन में। और यहाँ पर देखिए आपको रिसेंट टास्क मैनेजर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जिसको एनेबल कीजिएगा तो यहाँ पर आपको जो है देखने को मिल जाएगा रैम मैनेजमेंट। और अगर आप जो है इसको डिसेबल कर देंगे तो ये देखिए यहाँ पर जो है रैम मैनेजमेंट हट गया। तो बेसिकली आप जो है इसको एनेबल करते ही जो है रैम मैनेजमेंट देखने को मिलेगा, कितना रैम आपका बचा हुआ है कितना नहीं। ओटीजी को यहाँ से एनेबल कर सकते हैं। ऑटोमेटिक स्विच ऑन ऑफ का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जहाँ पर आप अपने हिसाब से शेड्यूल लगा सकते हैं कितने बजे जो है फोन को पावर ऑन होना है, कितने बजे ऑफ होना है। साथ साथ यहाँ पर जो है आपको देखने को मिल जाता है डेट एंड टाइम का ऑप्शन, जहाँ पर ट्वेंटी फोर आवर के फॉर्मेट को आप ऑफ कर सकते हैं। बेसिकली जो है ट्वेंटी फोर आवर के फॉर्मेट जो है क्लॉक दिखाता है, तो यहाँ पर आप इसको डिसेबल कीजिएगा तो ये जो है ट्वेल्व आवर फॉर्मेट में हो जाएगा, जिसके आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो डुअल क्लॉक भी चाहिए तो यहाँ से एनेबल वगैरह कर सकते हैं और यहाँ पर लैंग्वेज वगैरह ये सब जो है चेंज वगैरह कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन मिलेगा तो यहाँ पर जो है आपको काफ़ी बढ़िया बढ़िया फीचर देखने को मिल जाता है, जैसे कि मैग्नीफाई कर सकते हैं, कलर करेक्शन वगैरह कर सकते हैं, रिमूव एनिमेशन, जैसे कि मैं मिनिमाइज कर रहा हूँ एक एनिमेशन आपको देखने को मिल रहा होगा। तो आप जो इसको एनेबल कर दीजिए तो ये देखिए एनिमेशन जो है अब आपको देखने को नहीं मिलेगा, डायरेक्ट बंद हो जा रहा है। तो आप चाहें तो रिमूव एनिमेशन कर सकते हैं। उसके बाद साउंड एम्पलीफायर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, मोनो ऑडियो वगैरह का ऑप्शन देखने को मिलता है और यहाँ पर कैप्शन वगैरह का ऑप्शन देखने को मिल जाता है जिससे कैप्शन वगैरह आएगा। उसके बाद आप यहाँ पर स्विच एक्सेस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, एक्सेसिबिलिटी मेनू का ऑप्शन देखने को मिलता है, इसको एनेबल कीजिएगा तो यहाँ पर जो है आपको एक छोटा सा डॉल देखने को मिलेगा। टैप करते हैं यहाँ पर जो है आपको एक्सेसिबिलिटी मेनू देखने को मिल जाता है, पावर ऑन ऑफ ये सब जो है बेसिकली जो एक हाथ से फ़ोन को ज़्यादा नेविगेट करते हैं उनके लिए ये जो है काफ़ी इस्तेमालजनक हो सकता है। और पावर बटन इन कॉल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है और यहाँ पर जो है वाइब्रेशन है, हैप्टिक फीडबैक का ऑप्शन देखने को मिल जाता है जिसको आप यहाँ से जो है चेंज वगैरह कर सकते हैं। लार्जर माउस पॉइंट वगैरह देखने को मिल जाता है। शॉर्टकट लॉक स्क्रीन का आप एनेबल डिसेबल कर सकते हैं।
नेक्स्ट फीचर बात करें, अगर आप यहाँ पर जो है एडिशनल रैम एक्सपेंड करना चाहते हैं तो आप ये कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने जो है करके रखा है, आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर जो है छः प्लस पाँच ग्यारह जी बी का रैम मेरा जो है फ़ोन में हो चुका है। इसके लिए आपको क्या करना है, सिंपल है, आपको जो है यहाँ पर आना पड़ेगा इसके सेटिंग्स ऑप्शन में, स्क्रॉल डाउन करके सबसे नीचे आपको अबाउट फ़ोन में आ जाना है। अबाउट फ़ोन में आने के बाद यहाँ पर देखिए आपको जो है रैम का ऑप्शन देखने को मिलता है। रैम के ऑप्शन में आएगा और यहाँ पर देखिए आपको दो जी बी, तीन जी बी जो भी आपको रैम यहाँ पर जो है बढ़ाना है आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। उससे पहले इसको एनेबल करना है, अगर ये डिसेबल रहा तो नहीं होगा, एनेबल कीजिएगा। और यहाँ पर दो जी बी, तीन जी बी, पाँच जी बी आपको जो भी बढ़ाना है, बढ़ाने के बाद यहाँ पर जो आपको फ़ोन को एक बार जो है रीस्टार्ट कर लेना है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर रैम जो है बढ़ाना नहीं चाहता हूँ तो मैंने यहाँ पर जो है एक्सपेंड को ऑफ कर दिया है। अब मैं यहाँ पर जो है फ़ोन को रीस्टार्ट कर लेता हूँ फटाफट से। यहाँ पर मैंने जो है रीस्टार्ट कर लिया। सो गाइज यहाँ पर जो है फ़ोन रीस्टार्ट हो चुका है। अब मैं अगर आपको दिखाऊं तो यहाँ पर देखिए जो है छः जी बी रैम शो करेगा, पाँच जी बी शो नहीं कर रहा है। और इनफैक्ट यहाँ पर जो है मैं जाता हूँ फिर से सेटिंग्स की तरफ, यहाँ पर जो आ जाता हूँ अबाउट फ़ोन में, तो ये देखिए यहाँ पर जो है छः जी बी शो कर रहा है, प्लस फाइव यहाँ पर शो नहीं कर रहा है क्योंकि मैंने यहाँ पर जो है रैम एक्सपेंशन को ऑफ कर दिया था। तो बेसिकली आप यहाँ पर आइए, इसको एनेबल कीजिए, दो जी बी, तीन जी बी जो भी आपको लगेगा आप सेलेक्ट कीजिए, उसके बाद जो है रीस्टार्ट कर लीजिए, यहाँ पर आपका रैम जो है सेट हो जाएगा।
नेक्स्ट पेज बात करें तो आप यहाँ पर जो है होम स्क्रीन को अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हैं। राइट की तरफ स्वाइप कीजिएगा तो यहाँ पर गूगल पेज देखने को मिल जाता है। बेसिकली यहाँ पर आर्टिकल वगैरह आते रहते हैं, जो ज़्यादा रिलेटेड आप जो है सर्च वगैरह करेंगे उस हिसाब से आएंगे। उसका डबल फिंगर से कुछ इस तरीके से करते ही आपको नीचे काफ़ी सारा ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि वॉलपेपर, आइकॉन वगैरह आप यहाँ पर जो है जो कि मैंने आपको पहले ही दिखा दिया था, लेआउट वगैरह जो कि मैंने आपको पहले ही दिखा दिया था, ये सब जो है आप चेंज कर सकते हैं। विजिट्स वगैरह का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। बेसिकली यहाँ पर जो है आप शॉर्टकट विजिट्स वगैरह एप्लीकेशन का जो भी इंस्टॉल करेंगे वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। जैसे कि क्लॉक देखने को नहीं मिलता है तो आप चाहें तो यहाँ से क्लॉक को ले आकर जो है इसमें डाल सकते हैं होम स्क्रीन में, और यहाँ पर जो है क्लॉक आ जाएगा कुछ इस तरीके से जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। और यहाँ पर जो आपका क्लॉक आ गया है तो आप चाहें तो रख भी सकते हैं, नहीं भी रख सकते हैं, मुझे अच्छा नहीं लगता है। ट्रांसलेशन यहाँ पर जो है चेंज कर सकते हैं अपने स्क्रीन का, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो जो भी आपको पसंद हो वो आप कर सकते हैं। मोड पे आएगा तो यहाँ पर काफ़ी सारे सेटिंग्स देखने को मिल जाते हैं, होम स्क्रीन मोड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है।
आपको यहाँ पर जो है स्टैंडर्ड मोड चाहिए, स्टैंडर्ड मोड में आपका यहाँ पर जो है होम स्क्रीन में सब कुछ आ जाएगा। ड्रॉयर मोड चाहिए या फिर सिंपल मोड चाहिए। सिंपल मोड में यहाँ पर क्या होता है ना, यहाँ पर जो है आइकॉन बड़ा बड़ा हो जाएगा और यहाँ पर जो है आप बुजुर्ग वगैरह को दे सकते हैं। तो मुझे ड्रॉयर मोड ज़्यादा अच्छा लगता है। उसके बाद आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है display keyboard when app drawer, तो इसको एनेबल कीजिएगा। ऐप ड्रॉयर आते ही जो है कीबोर्ड आ जाता है, तो बेकार का है। आइकॉन पुल डाउन जेस्चर्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, बेसिकली इसको एनेबल कीजिएगा। तो यहाँ पर मैं आपको शो करवाता हूँ। इस तरीके से आप जो है पुल डाउन कीजिएगा, देखिए यहाँ पर जो है एक हाथ से आप नेविगेट करने के लिए काफ़ी ज़्यादा जो है ईजी हो जाएगा आपका। तो कुछ इस तरीके से जो है आपको आइकॉन पुल डाउन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। आप जो है इसको एनेबल कीजिएगा तो यहाँ पर जो है जेस्चर्स आपका वर्क करेगा। आइकॉन ऑटो फिल्टर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, बेसिकली इसको एनेबल कीजिएगा तो आइकॉन यहाँ पर ऑटो फिल हो जाएगा, मतलब कोई भी यहाँ पर खाली जगह रहता है तो फिल हो जाएगा। फिल्टर मैंने बोल दिया गलती से। बाकी यहाँ पर जो है आपको होम स्क्रीन लेआउट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। आप यहाँ पर जो है लेआउट वगैरह जो कि मैंने आपको बताया था। उसके बाद होम स्क्रीन लॉक में इसलिए आप जो है इसको लॉक कर दीजिएगा तो कोई भी ऐप को आप रिमूव नहीं कर पाएगा होम स्क्रीन से। उसके बाद स्वाइप डाउन नोटिफिकेशन वगैरह, यहाँ पर जो आप नोटिफिकेशन ड्रॉयर ला सकते हैं। कुछ इस तरीके से अगर आप स्वाइप डाउन करेंगे तो नोटिफिकेशन ड्रॉयर आ जाएगा। पहले जो है सर्च आता था तो मैंने यहाँ पर जो है नोटिफिकेशन ड्रॉयर कर दिया, तो यहाँ पर जो है आप नोटिफिकेशन ड्रॉयर ला सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पर शो ऐप सजेशन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको एनेबल कीजिएगा तो आपको बेसिकली सजेस्ट करता रहेगा जो भी एप्लीकेशन आपने ज़्यादा यूज़ किया होगा ऊपर की तरफ। उसके बाद यहाँ पर add app to home screen का ऑप्शन देखने को मिलेगा, जो भी प्ले स्टोर से इंस्टॉल कीजिएगा आपको ऐड हो जाएगा होम स्क्रीन में। उसके बाद ऐप एनिमेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, फास्ट मीडियम स्लो आप यहाँ पर रख सकते हैं। डबल टैप टू लॉक का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि मेरा काफ़ी फेवरेट ऑप्शन है। यहाँ पर डबल टैप किया और फ़ोन यहाँ पर जो है लॉक हो गया। ये जो है मेरा one of the favourite option है। आपको बार बार जो है पावर बटन प्रेस करने की ज़रूरत नहीं, जिससे पावर बटन का जो लाइफ है वो जो है थोड़ा सा बढ़ जाता है, बेसिकली मैं मानता हूँ। और यहाँ पर जो है display app update dot S का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, डॉट वगैरह आता है कोई भी नोटिफिकेशन वगैरह आने पे। राइज टू वेकअप जो कि बैटरी ड्रेन करता है, पहले ही बता दिया। Double tap to screen on, lock screen में डबल टैप करते स्क्रीन हो जाएगा। लॉक स्क्रीन मैगजीन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिसको आप एनेबल कर सकते हैं। और एनेबल करते ही यहाँ पर क्या होता है ना, अगर आपने जो है फ़ोन को लॉक रखा हुआ है और यहाँ पर बार बार बटन को प्रेस करेंगे, आपको हर बार जो है यहाँ पर अलग जो है ऐप मतलब ये देखने को मिल जाएगा। हर बार आपको अलग अलग वॉलपेपर देखने को मिल जाएंगे। बेसिकली अभी इंटरनेट जो है नहीं है। नेक्स्ट भी बात करें तो सिंपली आपको आ जाना है इसके सेटिंग्स ऑप्शन में और यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं। सभी ऑप्शन में आपको कुछ ना कुछ फीचर देखने को मिल जाता है। सिम कार्ड में मोबाइल डेटा में आएगा तो यहाँ पर जो है आप सिम कार्ड में जाकर जो है वाईफाई कॉलिंग फोर जी वगैरह को एनेबल कर सकते हैं। यहाँ पर सारे ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। कॉलिंग वगैरह को चेंज कर सकते हैं, ऑल पे रख सकते हैं। वाईफाई में आएगा तो यहाँ पर जो है आपको वाईफाई का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। ये जो है फाइव गीगाहर्ट्ज़ तक के वाईफाई को सपोर्ट करता है। एडवांस सेटिंग्स पे आएगा तो यहाँ पर आप वाईफाई डेटा में लिमिट वगैरह लगा सकते हैं और यहाँ पर जो है वाईफाई डायरेक्ट वगैरह आप यहाँ पर जो इस्तेमाल कर सकते हैं। यही नहीं, ये जो है एट ए टाइम वाईफाई और हॉटस्पॉट दोनों को सपोर्ट करता है। यानी कि यहाँ पर जो आप वाईफाई इनेबल किए हुए हैं, हॉटस्पॉट को भी इनेबल कर सकते हैं। बेसिकली ये तब काम आएगा जब आप रेलवे स्टेशन या फिर यहाँ पर जो है एयरपोर्ट वगैरह में गए हुए हैं, जहाँ पर जो है आपके पास तीन चार डिवाइस है और सिंपली आप जो है एक ही वाईफाई कनेक्ट कर पाएंगे। तो सिंपली फ़ोन में कनेक्ट कीजिए और अलग अलग डिवाइस में भी कनेक्ट कर लीजिए इसके ज़रिए। उसके बाद आपको ब्लूटूथ ऑन ऑफ का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, कनेक्शन एंड शेयर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जहाँ पर जो है कनेक्शन एंड शेयर से रिलेटेड यहाँ पर जो है आपको ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है पर्सनलाइजेशन, जो कि मैंने पहले ही बता दिया था। Home screen lock, lock screen, जो कि मैंने आपको पहले ही बता दिया था। होम स्क्रीन में कुछ इस तरीके से करके डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। बेसिकली यहाँ पर जो है आपको डार्क मोड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। डार्क मोड के एनेबल कीजिएगा तो थोड़ा सा ही आपका बैटरी बचेगा। और यहाँ पर जो है ऑटो स्विच आप एनेबल कर सकते हैं। डे लाइट में ये लाइट मोड हो जाएगा, नाइट में जो है डार्क मोड हो जाएगा। और इनफैक्ट यहाँ पर जो है डार्क मोड में आप जो है शेड्यूल भी लगा सकते हैं। मैंने यहाँ पर डार्क मोड लगा दिया और यहाँ पर देखिए डार्क मोड में सेटिंग्स पे जाकर आप यहाँ पर जो है मीडियम वगैरह कर सकते हैं, शेड्यूल वगैरह अपने हिसाब से कितना बजे इसको करना है ऑन, कितना बजे ऑफ करना है, ये सब जो है आपको डार्क मोड में देखने को मिल जाएगा। तो आप अपने हिसाब से जो है डार्क मोड को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। ब्राइटनेस ऑटो वगैरह, आई कंफर्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। किसी भी जो है वेबसाइट वगैरह में आप जाकर जो है रीड करते हैं तो वहाँ पर डार्क मोड वर्क नहीं करता है, तो आई कंफर्ट आपका काफ़ी हेल्प करेगा। अंधेरे में अगर आप रीडिंग वगैरह कर रहे हैं तो इसको एनेबल करके आप यहाँ पर जो है रीडिंग कर सकते हैं, जिससे आपके आंखों को जलन या फिर चुभन नहीं होगा और काफ़ी देर तक आप जो है मोबाइल को इस्तेमाल कर पाएगा या फिर रीड वगैरह कर पाएगा। ऑटो रोटेशन बेसिकली यहाँ पर रोटेट वगैरह होता है। ऑटो स्क्रीन ऑफ बेसिकली यहाँ पर जो है स्क्रीन ऑफ टाइम वगैरह कर सकते हैं। कलर टेम्परेचर को आप अपने हिसाब से कर सकते हैं और यहाँ पर जो है इफेक्ट वगैरह आपको देखने को मिल जाता है जो अपने हिसाब से फ्रंट साइज, डिस्प्ले साइज यहाँ पर जो है चेंज कर सकते हैं, जो कि मैंने आपको पहले ही दिखा दिया था। उसके बाद आपको यहाँ पर मोर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जहाँ पर आप जो है स्क्रीन रिफ्रेश रेट को जो है चेंज कर सकते हैं। सिक्सटी हर्ट्ज रखना है, नाइन्टी हर्ट्ज रखना है या फिर ऑटो रखना है, ये जो है आप अपने हिसाब से जो है यहाँ पर एडजस्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर जो है स्क्रीन डिस्प्ले का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जहाँ पर आप जो है नॉच को हाइड कर सकते हैं अपने हिसाब से, किस तरीके से आपको हाइड करना है वो यहाँ पर जो आपको देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट ऑप्शन की बात करें वह है sound and vibration. Sound and vibration में आकर आप यहाँ पर जो है वाइब्रेशन को कंट्रोल कर सकते हैं, साउंड को कंट्रोल कर सकते हैं और इवन यहाँ पर आपको डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इसको एनेबल करके आप यहाँ पर जो है शेड्यूल वगैरह लगा सकते हैं। बेसिकली जो है रात को आप जो है फ़ोन को साइलेंट करके अनसाइलेंट करना सुबह भूल जाते हैं, काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट कॉल जो है मिस हो जाते हैं, तो डू नॉट डिस्टर्ब आपका काफ़ी हेल्प करेगा। यही नहीं, यहाँ पर जो है आप काफ़ी जनों को अलाउ दे सकते हैं, जैसे कि कोई ऐप है जिसको आप अलाउ देना चाहते हैं उसका नोटिफिकेशन आपको जो है डू नॉट डिस्टर्ब के मोड में भी आए, या फिर किसी का मैसेज या फिर किसी का कॉल, जैसे कि बॉस हो गया, मम्मी हो गई, रात को जो है इमरजेंसी में कॉल कर ही सकती हैं, तो आप यहाँ पर उनको अलाउ दे सकते हैं। तो ये काफ़ी इस्तेमालजनक है, आप चाहें तो डेफिनेटली इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। रिंगटोन वगैरह चेंज कर सकते हैं। ये सारे ऑप्शन आपको यहाँ पर जो है देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार का ऑप्शन देखने को मिलता है। बेसिकली यहाँ पर जो है नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार से आप जो है कस्टमाइज कर सकते हैं, जैसे कि पुल डाउन नोटिफिकेशन ड्रॉयर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। बेसिकली लॉक स्क्रीन में आप इसे डिसेबल कर दीजिए और यहाँ पर जो है आप पुल डाउन नहीं कर पाएगा नोटिफिकेशन पैनल को, जिससे यहाँ पर जो है डेटा वगैरह कुछ भी ऑफ करने का जो है कोई चांसेस ही नहीं रहेगा, तो आप इसको डिसेबल कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर जो आप टाइमर वगैरह और बैटरी परसेंटेज यहाँ पर जो है शो नहीं होता है, तो आप यहाँ से जो है बैटरी परसेंटेज को एनेबल कर सकते हैं। आइकॉन के बाहर, आइकॉन के अंदर, जो भी आप करना चाहते हैं। यहाँ पर जो है फर्स्ट बूट में बैटरी परसेंटेज जो है शो नहीं होता है, तो यहाँ पर शो हो जाएगा इसको एनेबल करते हैं। रियल टाइम नेटवर्क स्पीड को भी आप यहाँ से एनेबल कर सकते हैं, जिससे आपको यहाँ पर जो है नेटवर्क स्पीड भी जो है शो होता रहेगा। दोनों ऑप्शन यहाँ पर आप शो देखने को मिल जाता है। आइकॉन यहाँ पर जो है आप डॉट शो करना चाहते हैं, अकाउंट शो करना चाहते हैं, फिर शो नहीं करना चाहते हैं, ये आप कर सकते हैं। स्टेटस आइकॉन यहाँ पर देखिए, आप जो है स्टेटस जो आइकॉन होता है ना वाईफाई का, अगर मैं यहाँ से डिसेबल करता हूँ तो वाईफाई मेरा एनेबल है, बट यहाँ पर जो है शो नहीं करेगा। तो आप यहाँ से जो है उन सारे को अलाउ दे सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन की बात करें वह fingerprint and face and password. Basically यहाँ पर आएगा तो यहाँ पर जो है आप लॉक स्क्रीन पासवर्ड को चेंज कर सकते हैं। काफ़ी लोग पैटर्न नहीं लगा पाते हैं, तो आप सिंपली यहाँ पर आएगा। यहाँ पर आने के बाद आप अपना पासवर्ड दीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर मॉडिफाई पासवर्ड का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आप अपना पासवर्ड दे दीजिएगा। देने के बाद यहाँ पर देखिए आपको use a default password type, इसको टैप कीजिएगा। टैप करते ही यहाँ पर आपको जो है पैटर्न, पिन, कैरेक्टर वगैरह ये सब जो है आपको देखने को मिल जाएगा और आप डायरेक्टली यहाँ से जो है चेंज कर सकते हैं, पैटर्न वगैरह को सिलेक्ट करके पैटर्न लगा सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर सेट प्राइवेसी पासवर्ड वगैरह का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जहाँ पर जो है स्मार्ट वॉच वगैरह से, और फिंगरप्रिंट का ऑप्शन देखने को मिलता है। यहाँ पर अगर आप जो है फिंगरप्रिंट लगा सकते हैं और यहाँ पर जो है फिंगरप्रिंट पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं, एक जो है आप टच करके या फिर यहाँ पर जो है आप फ्लेम करके, मतलब यहाँ पर जो है दबा कर, तो सिंपली टच करके ही जो है सही रहता है, दबा कर कौन अनलॉक करेगा। और यहाँ पर जो है फेस अनलॉक, आप यहाँ पर जो है फेस अनलॉक वगैरह दे सकते हैं। और अगर फेस अनलॉक दे देते हैं और डायरेक्ट नहीं ओपन होता है, कुछ इस तरीके से यहाँ पर देखिए डायरेक्ट नहीं ओपन होता है, तो आप यहाँ पर जो है auto brightness screen of face recognition को इसको जो है सॉरी ये नहीं, यहाँ पर जो है स्क्रीन अनलॉक का ऑप्शन देखने को मिलेगा। ये ऑटो अनलॉक आप जो है सिलेक्ट कर लीजिएगा, जिससे यहाँ पर ऑटोमेटिकली अनलॉक हो जाएगा। और यहाँ पर जो auto brightness screen for face recognition का है, इसको इनेबल कीजिएगा तो आप अंधेरे में अगर यहाँ पर जो है फेस अनलॉक वगैरह का यूज़ करना चाहते हैं तो ऑटोमेटिकली आपका फ़ोन ब्राइट होगा और आपका चेहरा दिखेगा और अनलॉक कर देगा। तो इसको एनेबल कर सकते हैं, बट बैटरी काफ़ी ज़्यादा जो है यहाँ पर ड्रेन करता है। उसके बाद आपको यहाँ पर प्राइवेसी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिसके बारे में मैंने पहले ही बता दिया था ये सारा ऑप्शन। उसके बाद सिक्योरिटी का ऑप्शन देखने को मिलता है, जहाँ पर जो है यहाँ पर सिक्योरिटी से रिलेटेड जो है फीचर वगैरह दिया गया है। जहाँ पर जो है सबसे बढ़िया फीचर है स्क्रीन पिनिंग का, इसको एनेबल कीजिएगा तो बेसिकली यहाँ पर जो आप स्क्रीन को पिन कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर यूट्यूब को ओपन करता हूँ, आपके घर में बच्चे हैं, आप यूट्यूब चलाकर उनको दे देते हैं, वो यूट्यूब ना देखकर जो है कोई और पेज वेज ओपन कर लेते हैं। तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं ना, आप सिंपली यूट्यूब को जो है स्नूज कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके से आपको रिसेंट टैब को टैप करना है। टैप करने के बाद इस डबल टैप पे क्लिक करना है और पिन कर दीजिए। पिन करने के बाद यहाँ पर ये जो पिन हो गया, अब यहाँ पर जो है आप चाह के भी जो है बैक नहीं हो पाएगा ना यहाँ पर नोटिफिकेशन पैनल को नीचे ला पाइएगा, सिर्फ आप डबल टैप कीजिएगा कुछ इस तरीके से। उसके बाद फ़ोन लॉक हो जाएगा, पासवर्ड दीजिएगा, उसके बाद यहाँ पर एंटर होगा। बच्चे जानेगा भी तो भी यहाँ पर कुछ नहीं कर पाएगा क्योंकि फ़ोन लॉक हो जाएगा। तो स्क्रीन पिनिंग का यहाँ पर काफ़ी बढ़िया यहाँ पर फीचर दिया गया है, मुझे ये ऑप्शन काफ़ी बढ़िया लगा।
उसके बाद आप यहाँ पर लोकेशन वगैरह का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। कन्वीनियंस टूल जिसके बारे में मैंने पहले ही बता दिया था। बैटरी, यहाँ पर बैटरी में आकर जो है power saving mode, super power saving mode का ऑप्शन दिया गया, जिसको अगर आप टर्न ऑन करते हैं तो यहाँ पर जो आपका phone black and white theme में हो जाता है। बेसिकली यहाँ पर जो है सिर्फ कॉल और मैसेज आता है। आप चाहें तो और भी ऐप को ऐड कर सकते हैं। बेसिकली ये तब ज़रूरत पड़ेगा जब आपके फ़ोन में जो है दस परसेंट पावर हो और यहाँ पर आपको फ़ोन को जो है इमरजेंसी कॉल वगैरह आएगा, आपको फ़ोन को ज़्यादा देर तक चलाना है, तब आप जो है इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे आपका जो है दस परसेंट बैटरी है वो करीब जो है एक से दो घंटे तक का बैकअप आपको बड़ी आराम से दे देगा इस मोड में। उसके बाद आपका डिजिटल वेलबींग पेरेंटल कंट्रोल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। बेसिकली अगर आप जो है काफ़ी ज़्यादा एग्रेटिव हो गए हैं, गेम वगैरह के टाइमर लगा सकते हैं और साथ साथ यहाँ पर जो है अगर पढ़ाई कर रहे हैं या फिर ऑफिस का काम कर रहे हैं तो यहाँ पर फोकस मोड का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। शो your data के ऑप्शन पर क्लिक कीजिएगा, जहाँ पर डेटा शो हो जाएगा सारा दिन में आपने क्या क्या इस्तेमाल किया। उसके बाद आपके यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल जाता है डैशबोर्ड का। डैशबोर्ड के ऑप्शन पे आएगा तो यहाँ पर देखिए आपको जो है टाइमर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। हर एक ऐप के बगल में टाइमर का ऑप्शन पे आकर आप यहाँ पर जो है टाइमर लगा सकते हैं, एक दो घंटा, जो घंटा आप जो गेम खेलना चाहते हैं। और एक घंटा तीस मिनट जो है मैं यहाँ पर सिर्फ गेम खेल पाऊंगा। यहाँ पर पैंतीस मिनट मैंने गेम खेल लिया है सारा दिन में। तो यहाँ पर देखिए काउंटिंग वगैरह दिखाएगा। और सिंपली यहाँ से अगर आपको जो है डिलीट करना है तो यहाँ से आप जो है डिलीट कर पाइएगा और यहाँ पर जो है डिलीट हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आपका जो है टाइमर वगैरह लगा सकते हैं। फोकस मोड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। फोकस मोड में आप जो है उन एप्लीकेशन को ले लीजिए जो कि आपको ज़्यादा परेशान करते हैं यहाँ पर काम करते वक्त, जैसे कि पबजी और यूट्यूब। तो मैं इसको ले लेता हूँ और यहाँ पर देखिए पबजी और यूट्यूब जो है आपका ब्लैक एंड वाइट हो चुका है। और जब तक मैं यहाँ पर जो है टर्न ऑफ नहीं करता तब तक यहाँ पर जो है मैं इसको ओपन नहीं कर पाऊँगा। यहाँ पर देखिए use app for five minute, यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ, पाँच मिनट सिर्फ मुझे यूज़ करने देगा, उसके बाद ये जो है ऑटोमेटिकली बंद कर देगा। तो यहाँ से जो है टर्न ऑफ कर देता हूँ। टर्न ऑफ करने के बाद यहाँ पर जो है ये जो है फिर मैं नॉर्मल तरीके से यूज़ कर पाऊँगा। तो आप चाहें तो यहाँ पर फोकस मोड को भी एनेबल कर सकते हैं और यहीं डू नॉट डिस्टर्ब वगैरह का भी ऑप्शन देखो, ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आएगा तो आपको यहाँ पर ऐप लिस्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जहाँ पर जहाँ आप किसी भी एप्लीकेशन में आकर जो है यहाँ पर उसका क्लियर डेटा क्लियर कैसे कर सकते हैं, स्टोरेज में आकर क्लियर डेटा क्लियर कैसे, मैनेज नोटिफिकेशन वगैरह ये सब जो आप यहाँ पर कर पाएगा। उसके बाद यहाँ पर परमिशन वगैरह, साथ साथ यहाँ पर जो है डिस्प्ले वगैरह, और यहाँ पर ऐप क्लोन करना है तो ऐप क्लोन का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। सिर्फ और सिर्फ सोशल मीडिया एप्लीकेशन को आप यहाँ पर क्लोन कर पाएगा, इसके अलावा कोई भी एप्लीकेशन आप यहाँ पर क्लोन नहीं कर पाएगा। स्टोरेज वगैरह जहाँ पर स्टोरेज से रिलेटेड आपको जानकारी देखने को मिल जाता है। एडिशनल सेटिंग्स जिसके बारे में मैंने पहले ही बता दिया था, यूज़र अकाउंट, मेरा अकाउंट वगैरह, और यहाँ पर हे टाइप गूगल वगैरह का अकाउंट, सॉफ्टवेयर अपडेट, यहाँ पर जो आप सॉफ्टवेयर अपडेट के बारे में जान सकते हैं, ये सब ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पर जो है एक अपडेट शायद आया हुआ है, यहाँ पर हाँ अपडेट आया हुआ है नया कुछ यहाँ पर जो है, तो ये जो है जून का सिक्योरिटी पैच है, बस यहीं पर जो है कुछ फिक्स वगैरह किया गया है। अबाउट फ़ोन के बारे में यहाँ पर जान सकते हैं और यहाँ पर रियलमी लैब का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जहाँ पर स्मूथ स्क्रॉलिंग वगैरह यहाँ पर आकर जो है आप यहाँ पर इनेबल डिसेबल कर सकते हैं। नेक्स्ट चीज बात करें तो इस फोन में जो आप डायरेक्ट वीडियो कॉल कर सकते हैं। डायलर पे आकर आप यहाँ पर जो है मैं आपको दिखा देता हूँ, नंबर डायल करता हूँ, देखिए यहाँ पर जो है वीडियो कॉल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर जो है आप Jio to Jio, Airtel to Airtel direct video call कर सकते हैं।
अगर आप एयरटेल टू जियो करना चाहेंगे तो नहीं कर पाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर थ्री डॉट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको सेटिंग्स पे जाना है। सेटिंग्स पे आएगा तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे फीचर देखने मिल जाते हैं। सबसे पहले यहाँ पर डिस्प्ले, डिस्प्ले ऑप्शन में कुछ नहीं है। साउंड एंड वाइब्रेशन में जो कि मैंने आपको पहले ही बता दिया था। क्विक रिस्पॉन्स, बेसिकली यहाँ पर क्विक रिस्पॉन्स दे सकते हैं। कॉलिंग अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, यहाँ पर आपको फ्लैश ऑन कॉल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। ऑटो आंसर, ये सारे फीचर आपको यहाँ पर जो है देखने को मिल जाते हैं। ब्लॉक नंबर, यहाँ पर जो है नंबर ब्लॉक कर सकते हैं। और यहाँ पर वॉइस मेल वगैरह एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पर कुछ भी नहीं है। असिस्टेंट डायलिंग वगैरह, कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर जहाँ आप कॉल रिकॉर्डिंग को एनेबल कर सकते हैं। कॉलर आईडी स्पैम का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर जहाँ आप इन दोनों को एनेबल कर दिएगा, जिससे यहाँ पर जो है कोई भी कॉल वगैरह आता है गलत सलत तो यहाँ पर ये दोनों जो है आपके फ़ोन को बचाएंगे, मतलब बेसिकली आपसे फ्रॉड होने से बचाएगा। उसके बाद नियर प्लेस वगैरह का एडवांस, यहाँ पर फ्लिप टू साइलेंट जो कि मैंने आपको पहले ही बता दिया था। नेक्स्ट जो बात करें तो इस फोन में आपको काफ़ी सारे प्रीलोडेड यूजफुल एप्लीकेशन देखने को मिल जाते हैं। टूल्स पे आएगा तो यहाँ पर देखिए काफ़ी सारे प्रीलोडेड यूजफुल एप्लीकेशन दिए गए हैं, जैसे कि रिकॉर्डर हो गया, कंपास हो गया, कैलकुलेटर हो गया, जहाँ पर आप काफ़ी कुछ कर सकते हैं। आपको यहाँ पर एक लाइन देखने को मिल रहा होगा, आप इसको स्वाइप डाउन कीजिएगा तो यहाँ पर जो है साइंटिफिक कैलकुलेटर आपका एनेबल हो जाता है। और यही नहीं, आप हिस्ट्री देख सकते हैं। और अगर आप इस पर क्लिक कीजिएगा तो ये जो है फ्लोटिंग कैलकुलेटर भी बन जाता है। आप इसको कहीं पर भी ले जाकर जो है कोई और काम करते करते कैलकुलेट कर पाएगा। बड़ा करना है आप इस पर क्लिक कर सकते हैं, पावर ऑफ करना है यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। तो मैंने बड़ा कर दिया। उसके बाद एक्सचेंज रेट, यहाँ पर जो है आप यूएसए डॉलर, इंडियन रुपीस, ये सब एक्सचेंज रेट वगैरह कर सकते हैं। और यहाँ पर जो है आपको length, area, volume, speed, weight, ये सब जो है कैलकुलेट करने का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो इसका जो कैलकुलेटर है वो काफ़ी फीचरदार है। क्लोन फ़ोन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। बेसिकली यहाँ पर आप जो है पुराने फ़ोन से अपने नए फ़ोन में जो डेटा वगैरह ट्रांसफर करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। स्मार्ट लॉक का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, रोमिंग, ये सब जो है आपको देखने को मिलता है। यही नहीं, आपको यहाँ पर गेम स्पेस का फीचर देखने को मिलता है। गेम स्पेस पे आएगा, यहाँ पर आपको गेम को ऐड करना है, यहाँ पर जो है आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो है मैनेज माई गेम का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और आप जिस भी गेम को यहाँ पर ऐड कीजिएगा ये जो है ऐड हो जाएगा। और मैं आपको गेम ओपन करके दिखाता हूँ। मैंने गेम को ओपन किया और साइड से अगर मैं स्लाइड करूँगा तो यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके से जो है स्लाइड करते हैं। यहाँ पर देखिए आपको जो G P U, F P S ये सब जो है दिखाने लगेगा। साथ साथ मैसेज वगैरह का पॉपअप विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख पाएंगे काफ़ी सारे यहाँ पर जो है आपको ऑप्शन देखने को मिलते हैं। आप व्हाट्सएप वगैरह इंस्टॉल कीजिएगा तो बेसिकली गेम स्पेस यहाँ पर काफ़ी बढ़िया फीचर दिया गया है। डायरेक्टली आप गेम खेलते खेलते यहाँ पर जो है रिफ्रेश भी कर सकते हैं, जिससे आपका जो है रैम वगैरह क्लियर हो जाए और आप अच्छे तरीके से यहाँ पर जो है गेम खेल पाए। और यहाँ पर देखिए आपको जो है और भी ऑप्शन देखने को मिलते हैं, जैसे कि ऑटोमेटिकली एडजस्ट रेजोल्यूशन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। ऑटोमेटिकली ये एडजस्ट करेगा, ब्राइटनेस लॉक कर सकते हैं और यहाँ पर जो है डुअल चैनल नेटवर्क को एनेबल कर सकते हैं, जिससे अगर आपका जो है वाईफाई डेटा स्लो होता है तो यहाँ पर जो है आपके फोर नेट डेटा में आ जाएगा। मतलब यहाँ पर जो आपको फोर जी डेटा एनेबल कर देगा, जिससे आपका गेम खेलने में जो है कोई भी दिक्कत वगैरह नहीं होगा।
तो ये काफ़ी बढ़िया यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है, डेफिनेटली आप चाहे तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और फ़ोन मास्टर ना फ़ोन मैनेजर का ऑप्शन दिया गया है, ये देख पा रहे होंगे। और यहाँ पर ऑप्टिमाइज वगैरह ये सब जो है आप यहाँ पर कर पाएगा। नेक्स्ट भी बात करें तो यहाँ पर जो आप नोटिफिकेशन पैनल को नीचे कीजिएगा तो यहाँ पर जो आपको काफ़ी सारे शॉर्टकट देखने को मिलेंगे। डायरेक्टली आप नोटिफिकेशन पैनल से ही जो है इन सबको एक्सेस कर पाएगा, जिसके आप यहाँ पर देख पाएंगे डायरेक्टली वाईफाई यहाँ से एनेबल कर सकते हैं, फ्लैश ऑन ऑफ कर सकते हैं, डेटा, एरोप्लेन मोड, ये सब जो है देखने को मिलता ही है। साथ साथ यहाँ पर जो है आपको screen recording, do not disturb, ये सब भी देखने को मिल जाता है। रियलमी शेयर वगैरह, पावर सेविंग मोड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है और नियर शेयर। और यहाँ पर देखिए फोकस मोड जो कि अभी अभी आया है। बेसिकली यहाँ पर जो है मैंने फोकस मोड को एक्टिवेट किया तो यहाँ पर जो है शॉर्टकट में आ गया। तो और यहाँ पर जो है और भी आप ला सकते हैं, यहाँ पर एडिट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, क्लिक कीजिएगा और यहाँ पर जो है आप देख पाएंगे यहाँ पर जो है काफ़ी सारा ऑप्शन है, ऐप लॉक का है और यहाँ पर जो है super power saving mode, screenshot, ये सब जो है आप ऐड कर सकते हैं। तो शॉर्टकट यहाँ पर जो है और किड स्पेस देखिए जो कि मैंने आपको बताया, तो डायरेक्टली आप यहाँ पर जो है शॉर्टकट ऐड कर सकते हैं, ओटीजी वगैरह दिया गया है, जिससे आप यहाँ पर जो है सेटिंग्स वगैरह में जाने की जरूरत नहीं, यहीं से ही जो आप एक्सेस कर पाइए।
सो फ्रेंड्स, I hope आप सभी को Realme 8s 5G का फीचर वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज फ्रेंड वीडियो को लाइक कर देगा, साथ साथ चैनल पर नहीं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक दिया, क्योंकि मैं इस फोन से रिगार्डिंग और भी बहुत सारे वीडियोस लाऊंगा और नहीं पसंद आता है तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। बाकी इस फोन से रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन कोई भी करिए नीचे कमेंट में कमेंट कर सकते हैं, या फिर इंस्टाग्राम अकाउंट को फॉलो कर लीजिए जहाँ पर मैं काफी ज़्यादा एक्टिव रहता हूँ। इंस्टाग्राम अकाउंट को फॉलो करने का एक फायदा होगा, डायरेक्टली आप उससे कम्युनिकेट कर पाएगा, चैट कर पाएगा, स्क्रीनशॉट वीडियो रिकॉर्ड करके भेज पाएगा, जिससे मैं आपके प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ईजिली कर पाऊंगा। तो इंस्टाग्राम अकाउंट को डेफिनेटली फॉलो कर लीजिएगा। सो फ्रेंड्स, मिलता है आपके साथ अगली वीडियो में एक नए कॉन्सेप्ट के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, और ये हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और बने रहिए Rj Technical के साथ।